पीजेपी विधायक दल की बैठका जो विधानसवा सत्र से पहले एहम बैठक लोगबवन में पीजेपी विधायक दल की बैठक होंगी 29 जुलाई से शुरू हो रखा है विधानसवा सत्र और सत्र को 104 रूप से चलाने को लेकर के मंथन होगा मौनसूर सत्र मैनुपूरक पजट पेश करेगी योगी सरकार तो देखे जिस तरीके से आप जानकारी वर्णी विधानसवा सत्र से पहले एहम बैठक होनी है तो मौनसूल सत्र से यहां पर देखें किस तरीके से खयास है और मौनसूल सत्र मैनुपूरत पजट पेश योगी सरकार करें की 29 जुलाई से शुरूप हो रहा है विलान सबगर सत्र और इस लिहास से यह जो विदायक दल की बैठक के कईमाईनों में एहम बताई जारें शुबम हमाय साथ करेक्टर रखना उससे शुबम विजर पेश विदायक दल की बैठक आज होनी है क्या कुछ अपडेट इस पूरी बैठक को लेकर क्या और इसके अलावा मुद्दे क्या रहने वाले हैं जब लकुल देखे एक बहुत बड़ी बैठक भारती जन्ता पालिटी के विदान मंदर दल की होनी है और इस बैठक में तमाम विदायक मौजूद रहने वाले ये बैठक अपने आप में इसलिए काफी जादा एहम है क्योंकि लोक सभाव चिनाओ के बाद अब बजट सत्र होने जा रहा है जो कि कल से शुरू होगा और इसे ले करके तमाम तरह की जो तयारियां है इस बैठक में की जाएगी तमाम विदायक मौजूद रहेंगे क्या कुछ मुद्दे हैं विपक्ष की तरफ से जो सवाल उठाए जाने उसका कैसे जवाब देना है कि इन मुद्दों के सहारे भाती जन्ता पालिटी अपना पक्ष सदन में मजबूती से रख पाए इन तमाम चीजों को ले करके ये विदान डल की बैठक है और इस बैठक आओगी इसके साथी साथ क्योंकि बिते जिनों उत्तर प्रदेश में तमाम ऐसी जो राजितिक खल चल रही है उन तमाम सवालों के जवाब भी कैसे क्या देने हैं आज इस बैठक में तैय होगा शुबम इसके लावा देखिए केंटर्प में बजट पेश किया गया उसमें तमाम चीजों को लेकर के जखर था बजट को लेकर के लगातार विपक्ष की तरफ से सवाल भी खड़े किये गया लेकिन जब आब उत्तर प्रदेश में अनुपूरक बजट यहां पर पेश यो जब दिल्ली में भी बजट जब हुआ तो उसके बाद से सवाल खड़े करना शुरू कर दिये थे बजट को लेकर के कि उत्तर प्रदेश को कुछ भी नहीं मिला यह तमाम बातें लगातार विपक्ष के दल कह रहे हैं इसमें खास तोर से समाजवारी पार्टी एए बात मु भूमखी विकास को देखते हुए बहतर बजट उत्तर प्रदेश के लिए लाया जाए लेकिन विपच्छ भी अपनी तैयारी के साथ मौजूत रहेगा तो लिहाज़ा उसके भी सवालों का जवाब बहतर तरीके से और कैसे उत्तर प्रदेश के विकास को तेज गती के साथ तागे बढ़ाया जा सके क्योंकि लगातार मुख मंत्री यूग्यार इतनात कल भी जब दिल्ली में थे तो उन्होंने उत्तर प्रदेश को लेकर के साथ तोर पर कहा कि उत्तर प्रदेश में असीमित संभावना है तो ऐसे में असीमित संभावना के साथ साथ बहतर संभाव बड़ी खबर बता दे कलियोगी बेटे